जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. आप सभी का एक बार फिर से आज की इस नई क्लास में हार्दिक स्वागत है। तो आज पूरे भारत में ऑल इंडिया लेवल सैनिक एग्जाम का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया। क्लास सिक्स के लिए एंट्रेंस एग्जाम ये रहता है। सो, उसकी आंसर की आज हम डिस्कस करेंगे। Reasoning के पोर्शन को हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सो सीरीज बी को हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। आप अपने पेपर के अकॉर्डिंग यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि क्या इसका सॉल्यूशन आपने टिक किया था और क्या वो आपके क्वेश्चन सही हैं या फिर वो गलत हैं। सो, जल्दी से एक बार शेयर आप ज़रूर कर दीजिए आज की इस क्लास को। स्टार्ट करते हैं सेक्शन सी से, जो कि इंटेलिजेंस का पार्ट था, यानी कि Reasoning का पार्ट था। और क्वेश्चन नंबर 76 का जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन नंबर थ्री। यहाँ पे आपको <clears throat> फिल करना था, एनालॉजी रिलेटेड ये क्वेश्चन दिया गया था, रिलेशनशिप आपको शो करनी थी। तो देखिए यहाँ पे इसकी पोजीशन को चेंज किया था, तो यहाँ पर भी आप इसकी पोजीशन को चेंज करेंगे। सो ऑप्शन नंबर सी जो था वो इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 77 में आपको बताना था इस टाइप की इमेज कहाँ पे बन रही है। तो देखिए अगर ऑप्शन नंबर टू को अगर आप देखें तो बिल्कुल सेम टू सेम जो है इसी प्रकार की इमेज बन रही है, इसलिए ऑप्शन टू जो था वो इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 78 में आपको थ्री इंटू फोर मल्टीप्लाई करना था, तो ये आना था ट्वेल्व और ट्वेल्व का हाफ होता है सिक्स। वैसे ही थ्री इंटू फाइव थर्टी, थर्टी का हाफ फिफ्टीन, तो आपको यहाँ पे इसी प्रकार से आंसर करना था। तो वैसे ही आपको सेवन इंटू टू करना था, seven into two fourteen and fourteen का हाफ सेवन, तो ऑप्शन नंबर टू इसका भी राइट आंसर था। नेक्स्ट में देखिए आपको इस एनालॉजी के क्वेश्चन को पूरा करना था। बी जो है वो आपका सेकंड पोजीशन पे आता है, डी फोर्थ पे, ए फर्स्ट पे, चार और दो छः और एक सात। वैसे ही सी ए बी को पूरा करना था, सी तीसरे पे, ए फर्स्ट पे और बी सेकंड पे, तीन एक चार और दो छः, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट एटी, Reasoning बिल्कुल आसान आपसे पूछी गई थी, आपको odd one out find out करना है। तो देखिए समर, विंटर और स्प्रिंग, यानी कि ग्रीष्म, शरद और बसंत, ये तीनों ऋतुएं हैं, लेकिन ऋतु तो कोई ऋतु नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री जो था वो इसका अलग था। आपको ओड वन आउट यहाँ पे निकालना था। देखिए इसके मल्टीपल आंसर जो है वो यहाँ पे अभी तक माने जा सकते हैं, क्योंकि ऑप्शन वन, थ्री और फोर ये आपके तीन नंबर के डिजिट हैं, लेकिन जो क्वेश्चन जो सेकंड ऑप्शन है वो टू डिजिट का है, इसलिए सेकंड ऑप्शन भी हमारा राइट आंसर हो सकता है। आ, उसके बाद हमारा ऑप्शन नंबर फोर्थ भी राइट आंसर माना जा सकता है, क्योंकि बाकी सारे जो हैं वो हमारे किसी ना किसी टेबल से कट जाएंगे। और 144 जो है वो प्राइम नंबर है, 143 हमारा प्राइम नंबर है, तो यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जो है वो ऑप्शन नंबर फोर को ही मान्यता दी जाएगी, बाकी डिपेंड करता है आपकी ऑफिशियल आंसर की के ऊपर। नेक्स्ट 82 क्वेश्चन जो था उसका राइट आंसर था option number A, B E I K. Odd one out आपको यहाँ पे चेक करना था।
बी ई आई के, इसका ऑप्शन नंबर वन इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 83 का जो है वो आपका आपको भिन्न जो था वो यहाँ पे चेक करना था, तो इसका जो राइट आंसर था वो था क्वेश्चन नंबर 83 का ऑप्शन नंबर थ्री, ऑप्शन थ्री जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 84 है। 84 में यहाँ पे आपको बताया था जैसे कि घड़ी जो है वो समय बताती है, तो थर्मामीटर जो है वो तापमान को मापता है, temperature. Option number three is the right answer. Next question number 85 आपको सीरीज कंप्लीट करनी थी। सी थर्ड पोजीशन पे आता है तो एल आता है ट्वेल्थ पोजीशन पे। Option number four twelve is the right answer. Question number 86, lion जो है वो कहाँ पे रहता है? गुफा में, उसको डेन बोलते हैं। और घोड़ा जो है वो कहाँ पे रहता है? स्टेबल में। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो था इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 87 आपको इस पैटर्न को कंप्लीट करना था। एटी सेवंथ क्वेश्चन में पैटर्न को आपको कंप्लीट करना था। देखिए सर्कल अंदर है और ट्रायंगल बाहर है, यहाँ पे सर्कल बाहर आ गया, ट्रायंगल अंदर चली गई, तो आपका यहाँ पे ये जो चारों साइडों वाला चीज है ये अंदर चली जाएगी और बाकी सारी चीज आपकी बाहर आ जाएगी। तो इसका जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन नंबर एटी सेवंथ, एटी सेवंथ का ऑप्शन नंबर फोर्थ यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88 है, आपको टॉप से बॉटम तक जो था वो इसको प्रॉपर वे में अरेंज करना था, तो ऊपर से नीचे की तरफ देखिए सबसे पहले क्या आता है, एटी एट्थ क्वेश्चन है। अ, सबसे पहले हमारे पास क्या आएगा, चेहरा आएगा, बी ऑप्शन आएगा, उसके बाद गर्दन आएगी, बी के बाद आएगा ई, उसके बाद हाथ आएंगे तो ऑप्शन ए आ जाएगा, हाथ के बाद जो है वो क्या आएगा, अ, घुटना, ठीक है जी, ऑप्शन डी, और लास्ट में पाँव की जो एड़ी होती है वो आएगी, B E A D C. तो ऑप्शन नंबर टू जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। बिल्कुल आसान सी भाषा में आपसे Reasoning पूछी गई थी, बिल्कुल इजी टू इजी लैंग्वेज आपसे पूछी गई थी। यहाँ पे आपको मिरर इमेज फाइंड आउट करनी थी, तो ये आपके पास इमेज दी गई है, इसकी मिरर इमेज जो होगी वो बिल्कुल इससे अपोजिट हो जाएगी, होगी नीचे की तरफ, ये चीज आप ध्यान दीजिएगा, होगी नीचे की तरफ ही, लेकिन सिंबल जो है, एरो जो है वो आपके चेंज हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर 89 का, 89 का ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ये वाला, ये जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। ऑप्शन बी नहीं है, ऑप्शन बी नहीं आएगा, ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट 90 क्वेश्चन है, H H F D N L J T R P, आपको पैटर्न बताना था 90 क्वेश्चन में, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर थ्री रहेगा, जेड एक्स बी। आप सिंपल सा पैटर्न इसमें लगा सकते हैं। उसके बाद नाइन्टी वन है, तो यहाँ पे आपका पैटर्न जो है वो स्क्वायर का पैटर्न भी चल सकता है, जैसे पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, पच्चीस से एक गए चौबीस, फिर चार का स्क्वायर सोलह, सोलह से एक गए पंद्रह, फिर तीन का स्क्वायर आएगा हमारे पास, तीन का स्क्वायर कितना आएगा नौ, नौ से एक गए आठ, और फिर दो का स्क्वायर चार, चार से एक गया, चार से एक गया कितने आ गए तीन आ गए, और एक का स्क्वायर एक और एक में से एक चला गया तो जीरो। तो राइट आंसर आपके पास बनेगा एट, ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। पैटर्न में यहाँ पे बता देता हूँ, पैटर्न आपका चलेगा वन स्क्वायर माइनस वन, फिर two square minus one, three square minus one, four square minus one and five square minus one, ये आपका पैटर्न है। नेक्स्ट 92 क्वेश्चन आपके पास रहेगा। 92 क्वेश्चन, 92 क्वेश्चन में आप यहाँ पे पैटर्न लगाएंगे तो आपको शफल करना है। चार इस तरफ चला गया, एक इस तरफ आ गया, पांच नीचे आ गया और तीन ऊपर चला गया। तो वैसे ही ये आपके पास डी ऊपर जाएगा, ठीक है, डी ऊपर जाएगा, तो डी वाला एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट 93 है, देखिए विद्यालय महाविद्यालय यूनिवर्सिटी में पढ़ाई होती है, भोजनालय में खाना खाया जाता है, ये आपका अलग था, ऑप्शन थर्ड इसका राइट आंसर है। Next star, S T A R, S T A R को आपने अरेंज किया है ए टी आर एस, सबसे पहले ए आ गया, टी को एज इट इज लिखा, एस आपका लास्ट में चला गया तो, और आर आपका यहाँ पे आ गया। तो वैसे आप प्लान को भी कंप्लीट करेंगे तो ए तो आपका यहाँ पे आ जाएगा, एल यहाँ पे आ जाएगा, पी लास्ट में और एन आपका यहाँ पे, A L N P, A L N P, option number one, ninety four का ऑप्शन नंबर वन जो है वो राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 95 फिर से देखिए सीरीज का क्वेश्चन है, आप पैटर्न लगा सकते हैं यहाँ पे, प्लस माइनस का पैटर्न। क्वेश्चन नंबर 95, 95 का ऑप्शन टू इसका राइट आंसर रहेगा। दो और तीन पाँच, फिर पाँच और पाँच दस आ जाएंगे, फिर यहाँ पे दस और सात सत्रह, सत्रह और नौ छब्बीस आ जाएंगे। हाँ, ये हमारा चलेगा विषम संख्याओं का, ओड, ओड नंबर्स का सीरीज जो है वो यहाँ पे चलेगी। तो ऑप्शन नंबर टू सेवनटीन इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 96 है, इसमें देखिए आपको पैटर्न बताना था, ए बी सी, फिर ए बी, फिर सी सी कर दिया, फिर A B B C C कर दिया, तो यहाँ पे आपके पास आएगा ए ए दो बार आ जाएगा, बी बी दो बार आ जाएगा और सी सी दो बार आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। हाँ जी, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर फोर इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 97 में आपको एक आकृति दी गई थी, इसको आपको पूरा करना था, बिल्कुल आसान सी लैंग्वेज में आपसे क्वेश्चन जो था वो पूछा गया था। ये देखिए, इस, इस चीज को आपने इसमें चेंज किया, पोजीशन चेंज की और इसको खाली डब्बे में बता दिया। वैसे ही आप इसकी पोजीशन को क्या करेंगे, चेंज करेंगे। देखिए ये आपकी हॉरिजॉन्टल में है तो अब आपकी वर्टिकल में जाएगी, तो वर्टिकल ऑप्शन नंबर टू जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 98 है, क्रिकेट को बैट से खेलते हैं तो हॉकी को किससे खेला जाता है, स्टिक से खेला जाता है, कुछ इस तरीके की स्टिक आती है, ठीक है, देखी होगी आपने हॉकी के लिए, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 99, 99 में आपको आरोही क्रम यानी कि असेंडिंग ऑर्डर में बताना है। असेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग छोटे से बड़ा, तो छोटे से बड़ा सबसे पहले आएगा दिन, ई वाला ऑप्शन आएगा सबसे पहले, हाँ तो ई ई ई। उसके बाद दिन के बाद क्या आता है, दिन के बाद आपके पास आएगा सप्ताह, डी आएगा, हाँ जी डी और डी आ गया। सप्ताह को मिला के क्या बनता है, महीना बनता है, बी आएगा, तो बी ये है। उसके बाद आपके पास वर्ष बनता है और उसके बाद शताब्दी बनती है। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो था वो इसका क्या था, राइट आंसर था। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, आपको यहाँ पे अरेंज करना था डिक्शनरी के अकॉर्डिंग, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग जो था वो आपको अरेंज करना था, तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो था वो इसका राइट आंसर था। ये आपको ऑफलाइन क्लासेस और ऑनलाइन क्लासेस दोनों में जो था वो आपको करवाया गया था, तो उस तरीके से आप इसको सॉल्व जो थे वो कर सकते थे। जल्दी ही हमारा जीके का पार्ट भी आपके लिए प्रोवाइड करवाया जाएगा। वीडियो आपको कैसी लगी शेयर, शेयर एक बार आप ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कितने क्वेश्चन आपके Reasoning के बिल्कुल सही हैं। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।